हमारे देश के राजा दिलीप जो चक्रवर्ती राजा थे जब निस संतान होने के कारण गुरु वसिष्ट के यहां गए कि महाराज हमको संतान नहीं है कारण बताईए और निवारण बताईए तो वसिष्ट जी ने ध्यान करके बताया कि स्वर्ग लोक से आते समय जल्दबाजी के कारण तुमने काम देनों की परिक्रमा नहीं की इसलिए काम देनों ने तुमको निर्बंस होने का शाप दिया है क्योंकि पत्नी से मिलने की तेजी में तुमने उनकी परिक्रमा छोड़ी थी तो उन्होंने कह दिया कि जिस कुद्देश से पत्नी के पास जा रहे हो पूरा ही नहीं होगा कभी संतान नहीं होगी तुमको संतान नहीं है का महराज कारण तो जान लिया ये बात सही है मैं जल्दबाजी में था इसलिए परिक्रमा नहीं कर पाया था अब निवारं का निवारं यह है कि उसी कामदेनों की बेटी नंदिनी हमारे आश्रम में रहती है वो भी कामदेनों के जैसे गुणों वाली है उसकी सेवा करके अगर उसको तुम परसंद कर लो तो उसके आश्रवाद से तुमको संतान हो सकती है तो राजा ने नंदिनी गव की सेवा से करना स्विकार किया और कैसे करते थे अतप प्रजानाम अधिपप्रवाते जाया प्रतिक ग्राहित गंदमाल्याम बनाय पीतप प्रतिवत दवत साम सवेरे जब बच्डे को दूद पिला दिया जाता था गाए को थोड़े सी घास किला दी जाती थी उसके बाद गाए और बच्ड़ों को छोड़ दिया जाता था वो जंगल में जाके हरी-hari घास और बहुत सारी वनस्पतियां चरते थे जिससे उनके दूद में अवसदिय गुणा आ जाते थे तो वो गाय को चरने के लिए राजा दिलीप और सुदक्षिना उनकी पत्नी जाते थे गाय को खोल करके फिर उसके पीछे पीछे चलते थे तस्या खुरण्या सपवित्र पांसुम अपान सुला नाम दुरिकीर तनिया मारगम मनुष्ये श्वरदर्मा पत्नी शुते रिवार्तम स्मतिरन मगच्छत जैसे जैसे खुर रखते हुए गाय नंदिनी चलती थी उसी खुर को देखते हुए उसके खुर पे उपर पांव न पढ़ जाए अपने से पुझ ने जहां पांव रखा है वहां अपने को पांव नहीं रखना चाहिए बचा बचा करके और अपने से पुझ जहां खड़े हों उनकी चाया के उपर भी खड़े नहीं होना चाहिए ना लांगना चाहिए जहां अपने पूजनी ये कोई खड़े है तो वहां से उनकी चाया अगर यहां जा रही है तो उस चाया को बचा करके अपने को आगे जाना चाहिए दोश होता है नहीं इसलिए मंदिरों के बगल में लोग गर नहीं बनाते कि मंदिर के शिखर का इसकी चाया हमारे गर पे ना पड़े उससे भी दोश होता है तो इसलिए मंदिर जो है थोड़ा अलग बनाया जाता है ताकि घर के उपर उसकी चाया ना जाए क्यों कि घर में हम आ रहे हैं जा रहे हैं चाया का लंगन ना हो जाए चाया पढ़ने से दोश नहीं है लेकिन हर समय चाया पढ़ती रहीगी किस दिन भर काम चलता रहता है चछत पर आना जाना लगा रहता है तो कोई न कोई लांग देगा तो चाया के लांगने का दोश कहीं हमको न लग जाए इस बारे में जो सतर्क लोग हैं तो पहले ही देख लेते हैं कि अगल बगल में कोई मंदिर तो नहीं है उसके बगल में हम घर नहीं रखेंगे तो ये नियम है इन नियमों का पालन करना पढ़ता है ध्यान रखते हुए आगे बढ़ना पढ़ता है तब जाकर के अपने को सफलता मिलती है